Hello everyone, welcome to yummy recipes kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी इफ्तार के लिए aloo Bread Fingers की रेसिपी। बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है, इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी होते हैं, तो आप इसे ट्राई एक बार ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में वन टेबल स्पून के जितना ऑयल डालेंगे। ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक कट करके डाला है। प्याज को हमें फ्राई करना है, तो प्याज को हल्का कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। प्याज को हमें बस इतना फ्राई करना है कि प्याज का कलर चेंज होकर हल्का गुलाबी हो जाए। फ्लेम को यहाँ पर हाई रखेंगे और लगातार स्टेयर करते हुए प्याज को फ्राई करेंगे। अब देखिए एक से डेढ़ मिनट में प्याज जो है वो अच्छी तरह से फ्राई हो गई है, इसका कलर हल्का गुलाबी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च से इसमें बहुत ही तीखा अच्छा फ्लेवर आता है। हरी मिर्च को भी हम कुछ सेकंड तक फ्राई करेंगे। कुछ सेकंड हरी मिर्च को फ्राई करने के बाद अब हम इसमें वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। लहसुन अदरक को भी हम एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। जब तक कि लहसुन अदरक की रॉ स्मेल जो है वो ख़त्म नहीं हो जाती है तब तक हमें लहसुन अदरक को भूनना है। लहसुन अदरक जब अच्छी तरह से भून जाएगा और इसका कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा तो अब इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक टीस्पून ही इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हो। एक टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। आधा टीस्पून गरम मसाला डालेंगे और चटपटे फ्लेवर के लिए इसमें आधा टीस्पून चाट मसाला ऐड करेंगे। और अब इन सभी मसालों को अच्छी तरह से मिला देंगे और इन मसालों को भी एक से डेढ़ मिनट तक लो फ्लेम पर भूनेंगे, जिससे कि मसाले अच्छी तरह से भुन जाए और मसालों का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। अब देखिए मसाले जो हैं वो अच्छी तरह से भुन गए हैं, मसालों का कच्चापन भी ख़त्म हो गया है और इसमें से भुनने की जो है बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू को पहले उबाल कर फिर पील करके फिर अच्छी तरह से मैश करके इसमें डाला है। आलू को भुने हुए मसालों में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और हाई फ्लेम पर लगातार स्टेयर करते हुए एक से डेढ़ मिनट तक भूनेंगे। अब देखिए आलू जो हैं वो मसालों में बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं, आलूओं का कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें एक मुट्ठी हरा धनिया डालेंगे। तो हरा धनिया को बारीक कट करके डालिएगा और इसी के साथ इसमें 50 से 100 ग्राम पनीर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर पनीर को जो है ग्रेटर से ग्रेट करके डाला है। पनीर का भी इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, जिससे ब्रेड रोल जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनते हैं। लो फ्लेम पर पनीर को आलूओं के साथ अच्छी तरह से मिलाएंगे।
अब देखिए मसालों के साथ आलू बहुत अच्छी तरह से भून गए हैं और पनीर का भी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आ गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे चीज़। तो मैंने यहाँ पर ग्रेटेड चीज़ डाला है। आप चाहें तो चीज़ क्यूब को भी ग्रेटर से ग्रेट करके इसमें डाल सकते हो। तो जब आलू और पनीर अच्छी तरह से भुन जाए तो आपको एंड में इसमें चीज़ ऐड करना है। ग्रेटेड चीज़ डालने से इसमें चीज़ आलू में बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है। आप इसमें चीज़ ज़रूर डालिएगा क्योंकि चीज़ डालने से ये बहुत ही फ्लेवरफुल हो जाता है और इसका टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। अब देखिए तमाम चीज़ें जो हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे ब्रेड। तो मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं, आप ब्राउन ब्रेड भी यहाँ पर ले सकते हो। और अब ये आलू की स्टफिंग ब्रेड के ऊपर अच्छे से लगा देंगे। तो पूरे ब्रेड स्लाइस पर अच्छे से स्प्रेड करते हुए लगाएँगे जिससे ये पूरी तरह से कवर हो जाए। अब देखिए ये ब्रेड आलू की स्टफिंग से बहुत अच्छी तरह से कवर हो गया है। तो अब हम लेंगे नाइफ़ और इसे नाइफ़ से कट कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से ये फिंगर शेप में कट हो गया है। तो इसे इस तरह से सारे को हमें कट कर लेना है और इन्हें कट करने के बाद अब हम इनके लिए स्लरी बनाएँगे। तो स्लरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फोर टेबल स्पून मैदा लिया है और अब हम फ्लेवर के लिए इसमें ऐड करेंगे आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून ही इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो अभी मैंने एक कप पानी लिया है, लेकिन मैं इसमें सारा पानी एक साथ नहीं डालूँगी। जितनी ज़रूरत होगी उसी के मुताबिक थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हमें इसका बैटर जैसा बनाना है। अब देखिए मैंने इसमें तकरीबन एक कप पानी डाला है और ये इसका लम्स फ्री बैटर बनकर तैयार हो गया है। तो बस इसी तरह से हमें अच्छी तरह से मिलाकर इसका लम्स फ्री बैटर बनाकर तैयार कर लेना है। नेक्स्ट अब हम ये ब्रेड फिंगर लेंगे और इसे मैदा के घोल में डिप करके इस पर ये ब्रेड क्रम्स की कोटिंग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार ब्रेड स्लाइसेस को मिक्सर जार में ग्राइंड करके उसका ये ब्रेड क्रम्स बनाया है। तो इसी ब्रेड क्रम्स की कोटिंग हम इन Breadfingers पर करेंगे। तो हर तरफ से अच्छी तरह से ब्रेड क्रम्स की कोटिंग कर लेनी है। इस तरह से कोटिंग करने से Breadfingers जो हैं बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। तो बस हम एक ब्रेड फिंगर लेंगे, उसे इस स्लरी में डिप करेंगे और फिर इस पर हम कर लेंगे ब्रेड क्रम्स की कोटिंग। अब देखिए मैंने यहाँ पर सारे Breadfingers को बनाकर तैयार कर लिया है। तो इन्हें फ्राई करेंगे। तो इन्हें फ्राई करने से पहले 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में जो है हम रखेंगे, जिससे कि हमने इस पर जो ब्रेड क्रम्स की कोटिंग की है वो अच्छी तरह से सेट हो जाए। उसके बाद ही हम इसको फ्राई करेंगे। इसको डीप फ्राई करने के लिए तेल जो है वो बहुत अच्छा तेज़ गर्म होना चाहिए। तेल जब हाई फ्लेम पर बहुत अच्छा गर्म हो जाएगा तभी आप इसमें ये डालिएगा, क्योंकि इसको डालते ही तेल का टेम्परेचर जो है वो थोड़ा ठंडा हो जाता है और तेल में जाने के साथ ही ये सेटल भी हो जाते हैं। तो इस तरह से आपको तेज़ आंच पर, हाई फ्लेम पर इसको तेल में डालना है। तो अभी गर्मा गर्म तेल में हम इसको फ्राई करेंगे। तो एक बार में हम इसमें इतने ही पीसेस डालेंगे जितने की आसानी के साथ आ जाएं और फ्राई हो जाएं। तो एक साइड से हम इसे हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे और इसका हल्का कलर बदलने देंगे। तो जब दो से तीन मिनट इसे एक साइड से हम फ्राई कर लेंगे और इसका हल्का कलर बदल जाएगा तो फिर हम इसकी साइड चेंज करेंगे और इसको दूसरी साइड से भी दो से तीन मिनट तक हम हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो आप देखें बहुत ही प्यारा जो है ये एक तरफ से सिक चुका है। तो अब हम इन सभी की साइड चेंज कर देंगे और दूसरी साइड से भी इसको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। इन Breadfingers को दोनों तरफ से फ्राई होने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगता है। चार से पाँच मिनट में ये दोनों तरफ से बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो जाते हैं। अब देखिए ये दोनों तरफ से बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। बहुत ही अच्छा जो है इन पर कलर आया है। तो इन्हें ऑयल से बाहर निकालेंगे। तो बस मिनटों में जो है ये फ्राई भी हो जाते हैं और बहुत ही इजी है इन्हें बनाना। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आलू की जो स्टफिंग इसके अंदर है वो बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनती है। इस तरह से आप इसे ब्रेड के साथ बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही कमाल की लगेगी और आपको पसंद भी बहुत आएगी।
तो फ्रेंड्स, aloo Bread Fingers को आप एक बार बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब जो है ये बनकर तैयार होते हैं। तो आप इस Ramzan इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।